bsnl 4G internet kaise chalaye, bsnl me 4g net kaise chalaye, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूं। BSNL H plus को 4G कैसे करें, आइए जानते हैं। फ्रेंड सबसे पहले आप लोग देख सकते हो आपकी BSNL की सिम है, आपको ए नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है या फिर H plus network की प्रॉब्लम आ रही है। आप लोग भी चाहते हो इसको 4G network use करना, 4G guys यहाँ पे नेट चलाना, तो उसके लिए आपको इस वीडियो को कंप्लीट फुल वॉच करना है। स्टेप बाय स्टेप आपको ट्रिक को अप्लाई करना है, जिसके बाद में आप लोग BSNL की सिम में 4G network है उसे यूज़ कर पाओगे। I think आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है फेस करने को नहीं मिलेगा। ऑल राइट, सो that ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। कई बार क्या होता है आपको ई नेटवर्क की प्रॉब्लम, BSNL की सिम में 4G internet use करने के लिए, 4G network चलाने के लिए आपको क्या करना है, आइए जानते हैं। आपको फ्रेंड सबसे पहला काम आपको ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन की सेटिंग्स को ओपन करना है। मोबाइल फ़ोन की फ्रेंड सेटिंग को ओपन करने के बाद में कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, नीचे की साइड में स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है। आपको फ्रेंड यहाँ से एक सेटिंग को ढूंढ लेना है, सिस्टम अपडेट लिखा होगा या फिर अबाउट डिवाइस लिखा होगा, ठीक है। आपको उसके ऊपर क्लिक करने के बाद में अपने मोबाइल फ़ोन को एक न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में अपडेट कर लीजिएगा। और मैंने कैसे गाइस यहाँ पे 4G BSNL की सिम में 4G internet मैं चला पा रहा हूँ, इसका रीज़न क्या है और मैंने कौन सी वो ट्रिक यूज़ की है, आइए देखते हैं। आपको नीचे की साइड में आना है, आपको यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट करना है एक न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में। फ्रेंड जैसे आपका मोबाइल फ़ोन अपडेट होता है फिर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको गाइस यहाँ पे कनेक्शन शेयरिंग वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब आपको प्राइवेट डीएनएस करके एक आपको फीचर्स मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसको ऑटो पे सिलेक्ट करके इसको चालू कर देना है। चालू करने के बाद में थोड़ा बैक आना है, मोबाइल को ओपन करना है। मोबाइल नेटवर्क वाली सेटिंग को ओपन करने के बाद में फ्रेंड आपका जो सिम है वन में पड़ा होगा या फिर टू में पड़ा होगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। अब फ्रेंड गाइस यहाँ पे हमारा जो BSNL का सिम है यहाँ पे आ चुका है। आपको इधर आने के बाद में आपको देखना है प्रोफरेट नेटवर्क टाइप वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। ये दोस्तों इस प्रकार से सिलेक्ट होगा, ठीक है। तो इसको यहाँ से क्या करना है, आप सभी दोस्तों को प्रोफरेट नेटवर्क टाइप, यदि आपका 4G phone होगा तो ये 4G तक आएगा, 5G phone होगा तो ये 5G लिखा होगा, जो भी लिखा होगा सबसे ऊपर वाले को सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ से आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स का एक ऑप्शंस मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको इधर चले जाना है।
आने के बाद में बीएसएनएल नेट जहाँ पे लिखा हुआ है वहाँ पे आपको लिखना है BSNL net 4G और उसके साथ में गाइस यहाँ पे भी आपको 4G लिखना है। अब 4G लिखने के बाद में आपको यूज़र नेम पे जाना है। यूज़र नेम पे आपको लिखना है BSNL telecom. BSNL telecom लिखने के बाद में नीचे की साइड में आना है, सर्वर में आपको लिखना है गूगल डॉट कॉम। उसके बाद में और नीचे चले आना है। आपसे दोस्तों काफ़ी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, इसको नॉन पे सिलेक्ट कर देना है और उसके बाद में आपको विंडर वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है, एल टी ई सिलेक्ट करना है, बैक आना है और यहाँ से ये एपीएन सेटिंग को डन करना है। डन करना है, आपका काम ही कंप्लीट हो जाएगा, नेटवर्क आपका चला जाएगा। ठीक है, यहाँ से बैक आना है। अब बैक आने के बाद में आपको एक चीज़ और देखना है, जो आपका बीएसएनएल का सिम है वो यदि टू में पड़ा हुआ है तो उसको निकाल के सबसे पहले वन में डाल देना है। ठीक है, इतना करने के बाद में आपको लास्ट में पावर वाले बटन पे प्रेस करना है। अपने मोबाइल फ़ोन को फ्रेंड रीस्टार्ट कर लीजिएगा। मोबाइल फ़ोन को रिस्टार्ट करने के बाद में फ्रेंड मोबाइल फ़ोन को रिस्टार्ट करने के बाद में अब जैसा कि फ्रेंड और नेटवर्क ऑटोमेटिकली आएगा, ओके करना है। आपको थोड़ी देर वेट करना है फ्रेंड, आपको डाटा ऑफ करना है, फिर आपको डाटा ऑन कर लीजिएगा। आप फ्रेंड गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे नेटवर्क आना स्टार्ट हो रहा है, नेटवर्क फाइनली फुल्ली तरीके से आ चुका है। अब लास्ट में आपको एक काम कर लेना है। आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है। सबसे पहले आपको चेकआउट करना है आपकी एरिया में 4G, 3G, 2G लगा हुआ है नेटवर्क या नहीं लगा हुआ है। यदि फ्रेंड आपकी एरिया में 4G network होगा तो आएगा, यदि नहीं होगा तो 3G ही आएगा। एंड दोस्तों मेरी बात समझ ही गए होंगे। बाकी आप लोग गूगल से जाना है, सर्च करना है। मैं काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ फॉर BSNL network कैसे चेक करें, ओके एरिया चेक, इसके रिगार्डिंग मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को वॉच कर लेना। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। और आप लोग एंजॉय कर सकते हो BSNL 4G service को, और आप लोग गाइस इजीली गाइस बहुत ही आसानी से सारे वीडियोज़ आपके फुल्ली तरीके से मक्खन की तरह चलेगा, आपका पूरा जो बीएसएनएल का इंटरनेट फास्ट चलेगा। Okay, thanks for watching.